असलाव लेक्वाइब भरोवाइब दिस इस विलाव भाप विडियो वाली सरकार और आज की इस विडियो के अंदर जो फोन में आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ इसका नाम है इन्फिनिक्स नोट 8 और इन्फिनिक्स की जो नोट सीरीज है ये काफी टाइम से पाकिस्तानी मारकेट के अंदर आ रही है लेकिन लास्ट टाइम जो इन्फिनिक्स नोट 7 पाकिस्तानी मारकेट में लाच हुआ है ये इन्फिनिक्स के लिए एक मेजर टरनिंग पॉइंट भ और एक वो लोग होंगे जो के अच्छी performance और अच्छी battery life देख रहे हैं क्योंकि इस mobile phone की specifications में उन दोनों लोगों को cater किया गया है यहां पर Infinix का जो Note 8 है यह available होगा दरास के ऊपर description में आपको link भी देखने को मिल जाएगा Infinix Note 8 के साथ Note 8i के नाम से भी एक mobile phone आ रहा है और इस mobile phone को pre-order करने पर आपको Infinix के जो earphones है I think यह XE07 के नाम से आते हैं यह भी देखने को मिल जाएंगे तो you can get them as well Infinix Note 8 जो पाकिसानी market के नादर लाँच हो रहा है यह 6GB रहा है और 128GB की internal storage के साथ होने वाला है और इसका जो price tag है वो 29,999 होने वाला है तो यह काफी अच्छे price tag के साथ आ रहा है 6.95 inches का यहाँ पर display लगाया गया है तो एक बड़े display के साथ आ रहा है और हमेशा ही Infinix की जो note series है वो बड़े display के साथ ही आती है जो यहाँ पर color हमारे पास मौझूद है इसका नाम है Iceland fantasy तो यह कोई simple color नहीं होने वाला Infinix के last time भी हमने note series पर देखा था box के ओपर जो plastic wrap है इसको हम remove कर लेते है और box का जो layout है वो कापी है तक वैसा ही है जैसे हमने पिछले Infinix Note 7 पर देखा है यहाँ पर कुछ main highlights दी गई है जिनमें आपकी storage और RAM है जो के 128 और 6 GB है उसके बाद आपको देखने को मिल जाती है आपकी battery capacity यह mobile phone 5200 mAh की battery के साथ आ रहा है android 10 यहाँ पर आपको auto box देखने को मिल जाएगा front camera जो है वो 16 megapixel का dual camera है बाद वे इस mobile phone के अंदर 6 camera है total और back side पर आपको quad camera setup मिल रहा है जिसमें आपका main camera 64 megapixel का है और उसके लबाद आपका macro camera available है और उसके लबाद दो sensors है एक आपका portrait sensor है और एक आपका AI sensor है तो इस mobile phone के sensors अतने जादा powerful हो या ना हो इसकी जो look है वो बहुत जादा premium होने वाली है क्योंकि यहाँ बाद back पर at least 4 cameras लगाए गए है प्रोसेसर जो यहाँ पर लगाया गया है वो MediaTek का Helio G80 है जो के एक gaming chipset consider किया जाता है और यही वज़ा है कि mobile phone gamers और camera department वालें दोनों को cater करेगा 6.95 इंचेस का display है जिसके अंदर 720p resolution का display दिया गया है तो this is not the most high end display जो कि इस price category में मिलता है कुछ companies 1080p भी offer कर रही है लेकिन इतने बड़े display के साथ I don't think so कि जादतर लोगों का कोई भी problem होने वाला है इसके इलावा यहाँ पर आपको dual stereo speakers देखने को मल जाते हैं Note 7 में भी stereo speakers थे लेकिन उनका जो sound था वो अतना मज़दार नहीं था देखते हैं इस बार कैसा रहता है और उसके इलावा यहाँ पर 18W की fast charging भी दी गई है जिसको Infinix अपनी dual engine fast charging कहता है box को हम open कर लते हैं box को open करते साथ आपको again वो ही जो highlights है जो मैंने पहले बताई हैं उनी की details दुबारा provide की जाती है यहाँ पर आपको 6.95 इंचेस का display मिल रहा है side mounted fingerprint scanner है जिससे मैं इस phone को on भी कर रहा हूँ उसके इलावा 5200 mAh की battery है और MediaTek का Helio G80 का जो chipset है वो यहाँ पर लगाया गया है iPhone जो है वो यहाँ पर turn on हो रहा है तो Unbox के दर बाकी समान पर नजर डाल लेंगे एक sticker देखने को मिल जाता है इसके इलावा आपको यह booklet देखने को मिल रही है जिसके अंदर आपका screen protector भी इसके अंदर मौजूद है तो आपको एक screen protector देखने को मिल जाता है जो कि प्लास्टिक वाला screen protector है जिसको आप बाद में लगा सकते हैं प्री अप्लाइड नहीं आता इसके इलावा कुछ Infinix के एक्सलफ के registration cards मौजूद है और फाइनली आपको एक jelly case देखने को मिल जाता है जिसके side पर आपको Auramio की branding देखने को मिल जाती है फाइनली आपको एक charging brick देखने को मिल जाती है जो कि 18 watt की charging brick है और I think this is exactly the same charging brick जो कि हमने Infinix Note 7 में भी देखी थी इसके इलावा यहाँ पर आपको एक charging cable देखने को मिल जाती है अब जो major upgrade आपको यहाँ पर की गई है वो यह है कि although यह 18 watt की charging ही है लेकिन यहाँ पर जो charging के लिए यूज किया गया सारा standard है वो different है यह USB Type-C वाला है जिसका मतलब यह है कि आप इसको Infinix के charger से भी charge कर सकते हैं और अगर आपके पास कोई और USB Type-C वाला fast charger है तो उसके through भी यह easily charge हो जाएगा यह काफी जादा cross compatible है और Infinix के phones के अंदर जनरली इस price category में हमें earbuds देखने को नहीं मिलते तो यहाँ पर भी हमें earbuds देखने को नहीं मिल रहे है लेकिन pre-orders के अंदर आपको जो earbuds है उनका giveaway मिल ही जाएगा और भाई यह phone जो है Iceland fantasy इसका color भागे ही बड़ा मतलब unique है और देखने में लाइक मैं इसको कैसे explain करूँ यह उपर से शाद कैमरा में तो आपको बहुत ज़्यादा blue नदर आ रहा हो लेकिन actual में यह बहुत ज़्यादा reflective है और ऐसा लग रहा है कि golden और blue और purple के दरम्यान में कोई यह color है इसका जो gradient है वो camera बे शोग करना उतना possible नहीं है लेकिन यह actual में कोई एक खास रंग नहीं शोग कर रहा है इसके multiple colors हैं जिनको move around मैं कर रहा हूँ camera में उतना बेतर नहीं नदर आएगा back पर आपको quad camera setup मिल जाता है जिसमे 64 megapixel का quad camera है और Infinix claim करता है कि यह दुनिया का पहला 64 megapixel का quad camera है जो कि इस price category में आपको देखने को मिल रहा है और by the way price category मैंने आपको clear की है ना कि यह under 30,000 के price tag में आ रहा है और Infinix का जो note 8i है वो इससे भी कम price tag में होगा और उसमें 2-3 चीज़ें change की गई है आपका camera कम है front और back वाला और उसके इलावा I think screen size का थोड़ा सा difference है लेकिन in general दो phones launch हो रहे हैं एक यह note 8 है और एक आपको note 8i मिल रहा है मैं phone को जल्दी से setup कर लेता हूँ इसमें softwares बगरा install कर लेता हूँ और उसके बाद मिलते हैं अगया तो phone याबर finally ready हो गया है और मैंने इस mobile phone के अंदर जो biometrics से setup कर ली है अब इस mobile phone के अंदर आपको काफी तेज fingerprint scanner देखने को मिल जाता है जो कि आपके side mounted power button के अंदर मौझूद है इसके लाव आपको front camera के अंदर face ID की support की देखने को मिल जाती है लेकिन I don't think so कि उसके कोई भी जादा यूस करे वो भी वैसे काफी जादा तेज है लेकिन जैसे ही आप power button का प्रेस करते हैं तो उससे पहले ही कि आपकी face ID काम करना साट करे आपका जो fingerprint scanner है वो आपके finger को read कर लेता है नीचे वाली side पर आपको type C की port और आपका headphone jack जिवा वो देखने को मिल जाता है back side पर आपका quad camera setup मौझूद है उपर वाली side को खाली रखा गया है जिबकि अगर आप बात करते हैं इसकी left वाली side की तो वहाँ पर आपको आपकी जो sim slot है वो देखने को मिल जाती है और जहां तक बात है इस mobile phone के अंदर मौझूद sim situation की तो I don't think so कि Infinix की तरफ में यहाँ पर कुछ surprises मिलें लेकिन मैं फिर भी देखना चाहता हूँ कि यहाँ पर क्या situation है I am expecting कि यहाँ पर दो sims और एक memory card की option available होगी memory card की अगर dedicated start नहीं भी होती तो मसला नहीं है क्योंकि 128 GB की internal storage के साथ आ रहा है लेकिन यहाँ पर फिर भी आप इसको memory card के थुरू expand कर सकते हैं इसके इलावा यहाँ पर front camera जो है वो 16 Megapixel का है तो हमने यहाँ पर कुछ sample shot लिये हैं और मैं यह बताना चाहूंगा कि इस mobile phone का camera under 30,000 एक काफी decent quality का result प्रवाइड करता है यह इसके front camera का result है आप देख सकते हैं images काफी bright आती है और यह indoor lighting के अंदर लिया गया है इसके इलावा यह जो picture है इसको अगर आप गोर से देखे तो शायद आपको ऐसा लगे कि यार ठीक है result अच्छा है लेकिन उत्तरा मज़ा नहीं आया वैल मैं यह बात आपको बताना चाहूंगा कि जिस जगा पर यह तस्वीर ली गई है वहाँ पर मुकमल pitch black था आपको इनसान भी नज़र नहीं आता लेकिन फिर भी इस तस्वीर के अंदर आपको यह human subject इसलिए नज़र आ रहा है क्योंकि इस mobile phone के front camera के साथ आपको एक dedicated LED flash देखने को मिल जाती है तो अगर आप उसका इस्तमाल करते हैं तो आप देख सकते हैं यह काफी ज़ादा powerful है और यही वज़ा है कि आपको काफी अच्छे जो results हैं वो देखने को मिल जाते हैं वीडियो के अंदर भी यहाँ पर काफी मज़दार options available है अगर आप front camera की बात करते हैं तो वो 2K video recording support करता है और back camera के अंदर भी exactly यही दिया गया है जो चीज मैं नहीं expect कर रहा था वो यह है कि camera के अंदर anti-shake mode यानि कि stabilization mode भी दिया गया है तो उसकी facility भी यहाँ पर available है यहाँ पर boke mode भी available है और यहाँ पर जो night mode की facility है वो भी available है although वो सिरफ back camera के अंदर available है तो आप night mode के लिए front camera का इस्तमाल नहीं कर सकते है जहां तक बात है N22 की तो N22 भी हमने इसके उपर run कर लिया था और यह तकरीबन 2 लाग का score provide करता है तो gaming के अंदर especially PUBG जैसी games के अंदर यह mobile phone आपको काफी अची performance प्रवाइट करने वाला है इसके इलावा यहां पर 5200 mAh की बैटरी दी गई है तो आपको at least 2 दिन का बैटरी बैकप यहां पर मिल जाएगा अगर आप एक normal user है अगर आप heavy user है तो date दिन का बैटरी बैकप आप expect कर सकते हैं 18 watt की fast charging है तो overall यह जो device है एक काफी decent device बनती हुई नजर आ रही है यहां पर ads और bloat wear आपको out of the box मिलते हैं लेकिन मैं हमेशा बताता हूँ कि infinix के phone को open करते साथ आप जो इसकी other settings है menu की इन सबको off कर लें तो आपको कोई ad कोई bloat wear कुछ नजर नहीं आएगा और एक काफी clean experience नजर आ जाएगा आप देख सकते हैं यहां पर भी जो game की notifications आ रही ही वो चली गई है तो overall ads जरूर मिलते हैं out of the box लेकिन you can just fix them simply आप इसका जो settings है उनको off कर सकते हैं overall जो phone है वो मुझे काफी decent device बनती हुई नजर आ रही है मुझे आप लो कमेंट से बताएगा कि इस phone के related आपके क्या opinions है personally मुझे देखने में काफी decent लगा है यह phone मुझे hold करने में काफी decent लगा है इस mobile phone के front side पर speaker है वो भी एक stereo speaker है तो आपको stereo speaker effect मिल जाता है आप video काफी अच्छी तरह से इस पे देख सकते हैं आपको काफी बड़ी screen देखने को मिल रही है तो overall phone मुझे एक काफी जादा solid option अज़र आ रही है in fact इस price category में बहुत कम ऐसी devices हैं जो कि इतना जादा specification वाली side से आपको अच्छी चीज़े provide करें तो मुझे comment से बताएगा कि इस mobile phone के related आपके क्या opinions है personally मुझे तो phone बहुत जादा पसंद आया है चैनल पर नहीं है चैनल को subscribe कर लिजेगा वीडियो को like कर देजेगा दूसरे शेयर कर देजेगा इस वीडियो में इतना ही दस इस विलाल signing off अलाफिर